हे नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपना Microsoft Account कैसे बना सकते हो, एक नया Microsoft Account कैसे क्रिएट कर सकते हो। तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कोई भी वेब ब्राउज़र ओपन कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है क्रिएट Microsoft Account. तो इसको सर्च कर लीजिए और इसके बाद यहाँ पे आपको फर्स्ट नंबर पे ही मिल जाएगा ये ऑप्शन साइन इन और क्रिएट your account today. आपको इस वाले पे क्लिक करना है। इस वाले पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये वाला पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा क्रिएट अ Microsoft Account, या आपको ऊपर की तरफ यहाँ पे मिल जाएगा साइन अप साइन इन। तो आप इसे ढूंढ लीजिए, ये चेंजेस होता रहता है। तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास सेम टू सेम ये वाला पेज आएगा। यहाँ पे कह रहा है क्रिएट अकाउंट, तो यहाँ पे आपसे कहेगा कि अपना मेल आईडी डालिए। अगर आप फ़ोन नंबर से बनाना चाहते हो तो यहाँ पे लिखा है use a phone number instead, तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो। पर हमारे पास मेल आईडी है तो हम उसे यूज़ करेंगे। हम इसको डाल देते हैं अपनी मेल आईडी को यहाँ पे। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको बनाना है यहाँ पे एक पासवर्ड, जो कि पासवर्ड अच्छा खासा होना चाहिए। तो हम पासवर्ड अपना डाल देते हैं, जैसे कि कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे आप पासवर्ड में कैपिटल लेटर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद कह रहा है कि आपने जो नंबर दिया है या जीमेल आईडी दी है उस पर एक कोड आया होगा। तो हमारी जीमेल आईडी पे एक कोड आया है, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। तो ये रहा वो कोड जीरो दो जीरो आठ, हम इसे यहाँ पे डाल देते हैं जीरो दो जीरो आठ। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये हल्का सा वेट लेगा और यहाँ पे आपका जो Microsoft Account है वो क्रिएट होने लग जाएगा। तो यहाँ पे आपको पजल सॉल्व करने को कह सकता है, क्योंकि you are not a robot कहता है, तो आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पे कह रहा है क्रिएट अकाउंट, तो आपको इसे सीधा कर देना है, जो भी कहता है ये करने को तो उसको कर दीजिए। इसके बाद डन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे ये कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे हमारा अकाउंट बन चुका है। यहाँ पे कह रहा है स्टे साइन इन, आपको यस पे क्लिक करना है। यस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका Microsoft Account लॉगिन हो चुका है। तो शायद आपको समझ में आया होगा, और अगर आपको वीडियो पसंद आई, मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।